बिसमिल्लारहमान ररहीम, अस्सलाम अलेकुम स्टुडेंट्स, मैं हूँ हसान फरीद, आपका फिजिक सीचर स्टुडेंट्स आप लोग जानते हैं कि लास्ट लेक्चर में हम लोग ने एक्सरेज, उनकी करेक्टरिस्टिक्स और एक्सरेज की अप्लिकेशन देखी थी और हम लोग ने देखा कि अगर किसी शक्स की बोन फ्रेक्चर हो, तो हम बड़ी आसानी से पता लगा सकते हैं इस बात का कि उसकी बोन फ्रेक्चर है या नहीं, यूजिंग एक्सरेज, लेकिन स्टुडेंट्स आप लोग जानते हैं कि एक्सरेज जो है, वो डैमेज भी कर है cat scanning, जिस instrument को हम कहते है cat scanner, ये instrument क्या होता है, किस तरह से काम करता है, और older technique से, किस तरह से बेतर है, ये हम जानेंगे students आज के lecture में, तो आए students start करते हैं आज का lecture, students सबसे पहले, आज का जो article है, वो आपकी book ने इस paragraph में दिया हुआ, ये सारा paragraph मैंने पहले ही आपको के सामने यहां पर लिख दिया है, थाकि हमें आज का lecture समझने में, बिल्कुल भी किसी किसम की दुश्वारी ना हो, students सबसे पहले, article का नाम देखिए, क्या नाम है जी, cat scanner, scanner है तो इसका मतलब ये machine का नाम है, technique का क्या नाम होगा, cat scanning कहेंगे इसको, याद रखेगा, सबसे पहले आपको ये देखना है, के cat का मतलब क्या है, यह cat का मतलब है, cat abbreviation है, computerized axial tomography, ये तीनों words को students note कर लें, ये मैंने अभी detail में आपको बताना है, computerized का क्या मतलब है, axial का क् tomography का क्या मतलब है, लेकिन students, उससे पहले, आप लोगों को ये पता होना चाहिए, कि ये जो cat scanner है, daily life में कैसा देखता है, क्या आपने कभी cat scanner देखा है, आपने cat scanner का word तो नहीं सुना होगा, लेकिन आपने शायद CT scan का word सुना हो, याद रखेगा, जब कोई शक्स कहता है, कि time इसका हम CT scan भी कहते हैं, now students, ये daily life में अगर आप लोग ने ना भी देखा, तो किसी drama या किसी movie के अंदर आप लोग ने जरूर देखा होगा, जब patient जो है, वो इस तरह की एक machine के अंदर दाखिल किया जाता है, ये जो machine है students, ये है cat scanner, अगर आपने कभी donut खाया हो, तो आप हैंगे कि इस machine की ये जो opening है, जिसके अंदर patient को enter कर रहे हैं, वो भी एक donut shape की तरह की ही है, ये students हमारे पास machine है, जिसे हम कहते है cat scanner, और दुबारा इसका मतलब देख ले, computerized axial tomography, लेकिन students, ये काम किस तरह से करती है, इसके अंदर क्या instruments हैं, और ये previous techniques, जो older x-ray techniques हैं, उन से क किस तरह से बेतर है, ये मैंने अभी आप लोगों को बताना है, लेकिन उससे पहले, last lecture की एक बात मैं आपके साथ share करता चलू, मैंने आपको बताया, कि जब भी हमने किसी शक्स का x-ray लेना हो, तो हम क्या करते हैं, एक x-ray का source होता है, और एक photographic plate film होती है, और उसके दर्मि इरिया है, इसमें bones की information आपके पास मौझूद है, लेकिन students, अगर आप dark area के लिहाज से, इस light area को study करें, तो difference इतना कम है, contrast इतना कम है, कि आपको वाज़ तोर पर bones के बारे में information पता नहीं चल रही, क्या मैं इसको बेहतर कर सकता हूँ, बिलकुल कर सकता हूँ students, अगर मैं x ray source से जादा x-rays emit करूँ, तो जब जादा x-rays emit करेंगे, तो हमारे पास photographic plate के उपर, impression जादा strong आएगा, अब हमारे पास कुछ इस तरह का x-ray आएगा, अब ज़र अगर आप गौर से देखें, तो dark areas इतने जादा dark हैं, कि bone वाला area आपको बहुत वाज़ तोर पर नज़र आ x-rays emit करनी पड़ी, ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है, x-rays damaging होती हैं, क्योंकि ये जादा energy रखती हैं, तो अगर मैं x-ray source से जादा x-rays emit करूँगा, तो याद रखिएगा, उससे image में detail तो जादा आएगी, लेकिन वो जो शक्स है, जिस पर हम x-rays फैंक रहे हैं, उस शक्स के healthy tissues damage होने का chance भी बढ़ जाएगा, तो फिर मैं कैसे बगएर x-rays की amount जादा किये, इस x-ray का final image इंप्रूव कर सकता हूँ, एक तरीका है students, और वो तरीका ये है, कि मैं बजाए photographic plate film के, उसकी जगा पर बहुत से detectors रख दूँ, आप जानते हैं, detector बहुत sensitive होते हैं, photographic film के मुकाबले में, तो मैं photographic film को replace कर सकता हूँ, बहुत sensitive detectors से, क्योंकि अगर detectors रखूँगा, तो आप लोग जानते हैं, वो उसके मुकाबले में जादा sensitive हैं, तो कम x-rays मैं emit करवा कर, detector से वो ही information ले सकता हूँ, क्योंकि वो जादा sensitive हैं, students, वो जादा information gather कर सकत हैं, लेकिन आप लोग जानते हैं, कि detector जो है, वो computer के बगार काम नहीं करेंगे, तो detector जो है, वो अपना ये सारा data जो उन्होंने x-ray का लिया है, वो computer को देंगे, और computer उनको process करके final image देखा, तो आपने देखा, आप मैंने final image जादा बेहतर बना लिया है, लेकिन x-ray की तद बढ़ा कर नहीं, बलके x-ray के सामने detector लगा कर, किसको replace कर दिया, मैंने photographic film को replace कर दिया, detectors के साथ, तो ये एक तरीका है, जिसमें हम जादा बेहतर कर सकते हैं x-ray के use को, लेकिन आपको मालूम है, कि मुझे computer use करना पड़ेगा, यही वजा है, कि हम लोगों नहीं यहाँ पर, इसको क्या नाम दिया, cat scanner को, computerized axial tomography, axial tomography का क्या मतलब है, उसको बाद में देखते हैं, लेकिन आप लोग ने देखा, कि computerized का word क्यूं आया, क्यूंकि detector use करेंगे, जब detector use करेंगे, तो final image फिर computer के उपर बनेगा, Now students, दूसरी important बाद देखते हैं, इसको axial क्यों बोला, अभी तक जो मैंने आपको instrument दिखाया है, उसमें detector जो है, वो static है, लेकिन actually मैं याद रखिएगा, यह detector और यह x-ray source इस axis पर rotate कर सकते हैं, तो यह x-ray source साथ-साथ x-rays फैंकता रहेगा, और यह साथ-साथ rotate करते रहेंगे जिससे आपके पास और जादा three-dimensional information आएगी, इस वज़ा से, क्योंकि यह अपने axis पर rotate भी कर रहा है सारा apparatus, तो फिर मैं इसको क्या कह रहा हूँ, axial, क्योंकि यह अपने axis पर rotate कर रहा है, तो आपने देखा, दो words का मतलब पता चल गया, computerized भी है यह, और साथ-साथ यह axial भी ह कि अपने axis पर rotate भी करता है, अब तीसरा word क्या है, तीसरा word है tomography, तो आएए students ज़रा देखते हैं कि tomography का क्या मतलब है, tomography basically दो Greek word से निकला है, tomos and graphos, याद रखेगा, यह जो tomos है, इसका मतलब Greek में होता है, slices का, या sections का, graphos का मतलब आपको मालूम है, किसी चीज को draw करना, तो इसका मतलब tomography का क्या मतलब हो, to draw something from slices, ये एक अजीब सी बात है, आईए students इसको ज़रा देखते हैं, imagine करें, मेरे पास एक चीज की बहुत सी 2D pictures हैं, आप कह सकते हैं, ये slices हैं, अगर मैं इन सारी 2D pictures को इकठा करूँ, तो मेरे पास ये एक image बनेगा, जो के 3D होगा, य जो मैं आगे चल के आपको बताऊँगा, तो आपने देखा, कि मैंने 3 words आपके सामने explain कर दिया, कि cat scanner में computerized क्यों लिखा, उन्होंने axial क्यों लिखा, और tomography क्यों लिखा, लेकिन students, जो चीज मैंने अभी आप लोगों को दिखाई है, असल cat scanner में ये चीज कहां पर होती है, याद रिखेगा, असल cat scanner में ये जो donut shape है, इस shape के अंदर हमारा x-ray source भी होता है, डिटेक्टर भी होता है, और ये दोनों rotate भी कर रहे होते हैं सेक्सिस पर, तो याद रिखेगा students, ये x-ray source सासत raise emit करता रहेगा, और सासत पूरा operator जो है, वो rotate होता रहेगा, और मरीज जो है, एक 3D image बना देंगे, तो ये हमारे पास tomograph बन गया, और ये कहलाया computerized axial tomography, तो students को पढ़ लेते हैं, the x-ray source produces a thin fan shaped beam that is detected on the other side of the object by an array of several hundred detectors in a line, each detector measures absorption of x-rays along a thin line through the subject, ये सारी बात क्या लिखी हुई है, ये फिर बता देता हूँ, ये वो ही बात लिखी है, कि हमारे पस एक x-ray source हो ये होंगी thin beam की शेकल में, और इसके बिल्कुल सामने detector जो इसको detect कर रहा होगा, now students, अगली बात वो क्या कह रहा है, the entire apparatus is rotated around the subject in the plane of beam, और वो कह रहा है, कि ये पूरा apparatus जो है, ये rotate भी हो रहा होता है, साथ-साथ, the changing reactions of the detector are recorded digitally, detector जो हो सारी information को record करेगा, a computer processes the information and reconstructs a picture of different densities over an entire cross section of the subject, तो हमारे पास बहुत सी picture जो है, वो computer जो है, वो ले लेगा हर section की, और फिर वो, उन सारी pictures को इकठा करके, हमें एक 3D image बना कर देगा, students, density difference of the order of 1% can be detected, बहुत important बात है, किस हद तक ये sensitive instrument है, कि ये 1% का density difference भी detect कर सकता है, older technique से ये नहीं detect हो सकते थी, तो वो anomalies, या व तो tumors, जो हम पुरानी technique से detect नहीं कर सकते थे, cat scanner उनको भी detect कर सकता है, ये बात उसने लिखी है, with cat scanner, tumors and other anomalies, much too small to be seen with older techniques, जो पुरानी technique से detect करना बहुत मुश्किल थी, can be detected, तो cat scanner से उनको detect किया जा सकता है, तो students, ये हम लोगों ने देख लिया, कि cat scanner किस तरह से बेतर है, प हाफिज